इयर पियर्सिंग को हील करने का सही तरीका क्या है? Hey everyone, I'm Raveena and welcome to my channel. So, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ इयर पियर्सिंग की and उसकी हीलिंग प्रॉसेस की. कुछ ताइम पहले मैंने इयर पियर्सिंग करवा था और मुझे लगा यर पियर्सिंग करवाना ही भूध बड़ी प्रॉब्लम है. अजन भोव भी पें होगा वो seeking टाइम पे होगा तो ठीक है मुझे लगा इतना पेंट तो मैं टॉलरेट कर सकती हूँ. इन्जेक्शन से डर लगता है बढ़ ठीक है कर लूंकी और यह भी नहीं मुझे एक दो फर्वान था मैंने सीधर चार बेर्सिंग कर वा ले दो इस यह में एंड टू इस यह में का नहीं तो आप एक काम करो उधर इधर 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 सब कर डालो मुझे लगा आप तो क्या यह मेरे थोड़े दिन में चेंज कर लूंगी और बड़े अच्छ अच्छ से एरिंग पहनूंगी एक दो दिन के बाद मेरे जो यह थे वह बहुत जादा स्वेल हुए थे मतलब यह समझ लो कि वह ऐसे पूरे रैड बंदर के कान हो थे नो पूरे रैड हो गए थे अबुझे जीव लग रहता है बहुत जादा टाइड और हाड एकड़ में स्टोन की तरह हो गया था मेरा एक एर और वह बूरा उसकी साइड मुझे लगा यह क्या हो गया मतलब मुझे अब यह निकलवाना पड़ेगा क्या इतने रिस्क लेने के बाद इतना डर को टॉलरेट करने के बाद मैंने करवाया तो आप मुझे यह निकलवा दूंकिया में यह मुझे ऐसा फिल ओड़ता है गूगल पे यूट्यूब पे हर जगान सर्च कर लिया कि इसको कैसे सही करें क्या होता है उन्हों नहीं कहाता कि आपको देसी के लिए नहीं हो थोड़ा गरम करके लगा लि उसे भी मैं लगा रही थी लेकिन फिर भी वह बहुत पेंड कर रहा था बहुत जादा और इंटरनेट पे सर्च करने के बाद भी कोई पर्फेक्ट सॉल्यूशन नहीं था एक भी ऐसी वीडियो नहीं थी जिसमें सही सही से बता रखा हो कि एक्जक्ट आपको करना क्या है म नी अंगाली को ऐसे निकाली और लाइक कर दी फर्स्ट वीक मेले बहुत पेंफुल था मेरे एर्स बहुत जगा स्वैल हो गए थे और वो पेंड हो रहे थे एविन मुझे यह लगने लगा था कि मुझे यह एर पियरसिंग बंद करवा देना चीह क्योंकि अब मैं और पें बिल्कुल गायब था So now let's see मैंने वो फर्स्ट वीक के बाद ऐसा क्या किया जिससे मेरे एर पियरसिंग हील हो गई और आपको क्या करना है क्या नहीं करना है एर पियरसिंग को हील करते टाइम और जब एर पियरसिंग करवा रहे हो तो क्या चीज़े ध्यान में रखनी है Let's see ear piercing करवाते टाइम आप ध्यान रखें कि ear piercing silver या फिर gold के wire से हो ये जो मेरी दोनों ear piercing है वो दोनों silver wire से है तो आपको ध्यान रखना है कि metal जो है वो silver या फिर gold होना चाहिए और कोई दूसरा metal नहीं होना चाहिए gun तो बिल्कुल avoid करें gun से ear piercing नहीं करवाना है second step आता है ear piercing को heal करने का तो यहाँ पे दो चीज़े आती है number one क्या करना है number two क्या नहीं करना है तो पहले मैं आपको बता देती हूँ कि आपको क्या नहीं करना है किन चीजों को avoid करना है खाने में बहुत सारी चीज़े हैं जिसों avoid करना पड़ता है आपको क्या चीज़े नहीं खानी है राजवा, छोले, चना, चने की दाल, कॉर्ण, अचार, कब तक नहीं खाना है तो एटलिस्ट 21 दिन या फिर एक महीने तक बिल्कुल भी नहीं खाना है ये साथी चीज़े Second, आपको अपने ear piercing को गंदे हाथों से नहीं चुना है जब भी चुएं तो अपने हाथों को अच्छे से धुलने तब चुएं और सबसे बड़ी बात तो वैसे आपको चुना ही नहीं है, unnecessary आपको जब आप clean कर रहे हो या फिर medicine लगा रहे हो तब ही touch करें वरना touch ही ना करें Third, आपको अपने ear piercing को clean करना है कैसे clean करेंगे, simple पानी से नहीं आपको क्या करना है, sea salt आता है, उसे लेना है, पानी लेना है थोड़ा दोनों को गरम करना है, मतलब पानी में थोड़ा नमक डाले, गरम करें गुन-गुना करें, बहुत ज़्यादा खौलता हुआ पानी नहीं चाहिए हमें गुन-गुना पानी चाहिए उससे लें और उससे अपने ear piercing को clean करें अब clean कैसे करेंगे, वो पानी ऐसे थो नहीं डाल सकते इसलिए आपको चाहिए एक cloth, उस cloth को आप अपने पास रख लें और उसे only अपने ear piercing को clean करने के यूज करें और starting के days में उससे बस ऐसे उपर से पानी डालते वे clean करना है लेकिन जब आपकी ear piercing थोड़ी-थोड़ी हील होने लग जाए तो आप उसे ऐसे touch भी कर सकते है most important thing, cleaning के time आपको ये ear ring निकालना नहीं है आप सोचिंग की चलो निकाल कर फिर clean कर लो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है जब आपकी ear piercing clean हो जाए तो आपको लेना है देसी घी, देसी घी को आपको गरम करना है और लगा लेना है बट देसी घी की जगा मैं आपको suggest करूँगी कि ये जो medicine है beta dean आप उसे लगाए देसी घी जो है, वो मैंने starting care days में apply किया था बट उससे मुझे कोई भी फर्क नहीं दिख रहा था मतब हील नहीं हो रहे थे तो मैं यही suggest करूँगी कि आप beta dean लगाएं ये best है, at least मेरे case में तो इसने बहुत अच्छा वाग किया है most important thing कि सोना कैसे है मेरे दोनों ears में piercing थी तो मैं नहीं ऐसे सो सकते हैं एक साइट से नहीं दूसरे साइट से बिल्कुल सीधा सोना है सोते टाइम ये भी ध्यान रखना है कि जो आपका pillow cover है वो एकदम clean होना चाहिए वो हर तीसरे दिन में आपको अपना pillow cover change करना है उससे भी अच्छा एक ट्रिक बताती हूँ मैं आपको आप अपना कोई भी पुराना टॉप लें और अपने pillow पर ऐसे बिछा लें और फिर सोएं और जैसे ही तीन दिन हो जाएं आप अपना वो टॉप उसे धुल दें और दूसरा टॉप बिछा लें ये process आपको almost 21 डेस तक करना है इससे क्या होगा कि infection के chances बहुत ही कम होंगे आपको proper care करना है तभी ये ear piercing हील होंगे I hope मैंने आपको बोर नहीं गया है plus मैंने आपको proper information दी है So अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो like कर दिया करो यार